ओम नमो वासुदेवाय नमः। नमस्ते जी। एकादशी हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह की ग्यारस यानी ग्यारहवीं तिथि एकादशी कहलाती है। एकादशी व्रत एक बेहद शुभ दिन का व्रत है जो कि भगवान विष्णु को समर्पित है। ज्येष्ठ माह के कृष्ण और शुक्ल पक्ष की एकादशियां तो बहुत ही खास मानी जाती है। हालांकि समस्त एकादशियों में ज्येष्ठ मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी, जिसे निर्जला एकादशी कहते हैं, सर्वोत्तम मानी जाती है, लेकिन ज्येष्ठ महीने की ही कृष्ण एकादशी भी कमतर नहीं मानी जा सकती। इस एकादशी को अपरा एकादशी कहते हैं। अपरा एकादशी को ही अचला एकादशी, भद्रकाली एकादशी और जल क्रीड़ा एकादशी के रूप में भी माना जाता है। पंजाब, हरियाणा और कश्मीर के राज्यों में भद्रकाली एकादशी या भद्रकाली जयंती के रूप में मनाया जाता है। यहाँ माँ भद्रकाली देवी काली के अवतार की उपस्थिति के दिन के रूप में मनाया जाता है। उड़ीसा में इस दिन को जल क्रीड़ा एकादशी के रूप में मनाया जाता है, जो पुरी में भगवान जगन्नाथ को समर्पित है। स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने राजा युधिष्ठिर से कहा था कि यह एकादशी अपरा या अचला एकादशी दोनों नाम से जानी जाती है। पुराणों के अनुसार ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की इस एकादशी को अपरा एकादशी इसलिए कहते हैं क्योंकि यह अपार धन देने वाली है। साल 2019 में अपरा एकादशी व्रत आज 30 मई को है। पारण का समय कल पाँच बजकर पच्चीस मिनट से लेकर आठ बजकर एक मिनट तक है। अपरा एकादशी पर भगवान विष्णु, भगवान श्री कृष्ण एवं बलराम की पूजा करनी चाहिए। भगवान विष्णु को पीताम्बरधारी कहते हैं, इसलिए एकादशी पर उन्हें पीले वस्त्र अर्पित करते हैं। पीला रंग उन्हें बेहद प्रिय है। एकादशी पर भगवान विष्णु को तुलसी की माला अर्पित करते हैं, इससे भी भगवान विष्णु बहुत प्रसन्न होते हैं। उन्हें भोग के रूप में केसरिया खीर, जिसमें दो पत्ते तुलसी के हों, भोग लगाएं। एकादशी की पूजा तुलसी दल के बिना अधूरी मानी जाती है। दोस्तों, तुलसी को विष्णु प्रिया भी कहते हैं। तुलसी को एकादशी और रविवार को जल नहीं चढ़ाया जाता, क्योंकि मान्यता है कि वे भी अपने स्वामी भगवान विष्णु जी के लिए व्रत उपवास रखती हैं। रविवार को वैसे सूर्यदेव का व्रत रखा जाता है, लेकिन सूर्यदेव का कारक स्वयं भगवान विष्णु जी हैं, इसलिए तुलसी जी को रविवार को भी जल नहीं चढ़ाया जाता। एकादशी के शाम को एक साफ दीपक लें, उस पर हल्दी और कुमकुम का तिलक लगाएं, फिर उसमें शुद्ध देसी घी भरकर पीले रुई की बाती का दीपक जलाएं। दीपक की लौ तुलसी की तरफ होनी चाहिए। ओम नमो वासुदेवाय जपते हुए तुलसी माँ की परिक्रमा करें। कम से कम तीन परिक्रमा करें, 108 परिक्रमा भी कर सकते हैं।
जहाँ तक संभव हो निर्जला उपवास रखना चाहिए, अन्यथा एक समय फलाहार तथा जल ग्रहण कर सकते हैं। रात्रि में भगवान का जागरण करें और द्वादशी यानी कल पारण के शुभ मुहूर्त में ब्राह्मण को भोजन करवाकर दान दक्षिणा से संतुष्ट कर स्वयं आहार ग्रहण कर सकते हैं।